Hi friends, welcome to Vidaan kitchen. Vidaan kitchen Indore में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ sev tamatar की रेसिपी। इंदौरी sev tamatar बहुत ही प्रसिद्ध रेसिपी है और इसे हर कोई पसंद करता है। तो आज मैं आपके साथ step by step tips and tricks के साथ इसे शेयर करूँगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए बनाते हैं इंदौरी sev tamatar. sev tamatar बनाने के लिए सबसे पहले हमने कढ़ाई को चढ़ा दिया है। कढ़ाई गर्म है तो मैं इसमें दो tablespoon refined oil add कर रही हूँ। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाता है तो हम इसमें ऐड करेंगे कुछ खड़े मसाले। तो यहाँ पर मैंने काली मिर्च ली हुई है, तेज़पत्ता, दो लौंग, इलायची और जीरा, इसे हम ऐड कर देंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म हो जाने देना है, तभी हम इसे ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं इसे ऐड कर देती हूँ। अच्छे तरीके से इसे हम चटकने देंगे और इसे अच्छे से हम चला लेंगे ताकि चीज़ें जो हैं वो जले ना। खड़े मसालों का स्वाद sev tamatar में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो यहाँ पर मसाले जो हैं रोस्ट हो गए हैं, तो मैं इसमें ऐड करूँगी अदरक, लहसुन और काली मिर्च को मैंने कूट लिया था और हरी मिर्च, इसे भी हम रोस्ट करेंगे। और अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैंने काट लिया है। तो जैसा आप चॉप करना चाहें वैसे चॉप कर सकते हैं प्याज को। प्याज को हम अच्छे तरीके से रोस्ट करेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि प्याज अच्छे से रोस्ट हो गया है। तो अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ कुछ मसाले, हल्दी। यहाँ पर मैं प्याज और लहसुन का मसाला ऐड कर रही हूँ जो कि मैंने बनाया हुआ है। अगर आप इसकी रेसिपी चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करें। स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे।
और अब इसमें एक चम्मच गरम मसाला ऐड कर रही हूँ और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि मसाले जले ना। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे हम और इन मसालों को हम दो से तीन मिनट ढककर धीमी आंच पर पकाएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर मसाले जो हैं अच्छे से रोस्ट हो गए हैं और इन्हें हम एक बार मिक्स कर देंगे। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी तीन से चार टमाटर कटे हुए। तो टमाटर हमें लाल यूज़ करना है, जो कि थोड़े पके टमाटर होते हैं ना, हल्का सा खट्टापन होता है। तो टमाटर तो वैसे खट्टे होते हैं, मगर अगर आप देसी टमाटरों का यूज़ करेंगे तो बढ़िया है। यहाँ पर टमाटर अच्छे से गल गए हैं, इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ फ्रेश मलाई, दूध की मलाई है। आप यहाँ पर क्रीम भी ऐड कर सकते हैं और अगर वो भी नहीं हो तो आप इसमें यहाँ पर दूध भी ऐड कर सकते हैं। इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, तो ज़रूर से ऐड कीजिएगा आप भी। अब मलाई ऐड करने के बाद इसे मिक्स कर लेना है। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ। तो पानी जो है ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे, बस थोड़ा सा ही पानी ऐड करेंगे, जैसा भी आपको ग्रेवी पसंद हो, पतला या गाढ़ा। तो मुझे बहुत ज़्यादा पतला पसंद नहीं है तो मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ। दो से तीन मिनट इसे हम बॉईल होने देंगे। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी sev. तो sev आप जो भी पसंद करते हो, सिंपल sev या फिर मैं यहाँ पर ratlami sev यूज़ कर रही हूँ, और आप चाहें तो कोई भी सिंपल sev यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें sev ऐड कर दूँगी मैं। sev ऐड करने के बाद इसमें हम फ्रेश धनिया पत्ती ऐड करेंगे।
इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम दो मिनट तक धीमी आंच पर पकाएंगे। ज़्यादा नहीं पकाना है, वरना sev जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा गल जाएंगे तो वो अच्छे नहीं लगेंगे, यानी पेस्ट नहीं बनाना है हमें, सिर्फ थोड़ा सा स्टीम करना है। तो बस एक से दो मिनट काफ़ी है। लीजिए फ्रेंड्स, इंदौरी sev tamatar बन करके तैयार है। अब इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप चाहें तो इसे रोटी, चपाती, पराठों के साथ इंजॉय करें, तंदूरी के साथ इंजॉय करें। आप साइड डिश के तौर पर भी इसे इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। गर्मा गर्म इंदौरी sev tamatar बन करके तैयार है। अगर आपको मेरी ये sev tamatar की रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल Vidaan Kitchen Indore को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।